हलो दोस्तों मैं आपके छोटी सी चिडिया से रूबरो करवाता हूँ जो मेरे पीछे पेड़ पर लटके वे गोसले बना रही है इसको आम बासा में बया नाम से पुकारा जाता है गुरिय की तरह बया भी पक्षियों के एक पर जाती है इसका आकार गुरिय की तरह होता है लेकिन रंग रूप बिलकूँ अलग होता है गुरिया मनुस्यों के घरों में गोसला बनाती है जिपके बया जिंगन मिया कहीं 20 वरसी जगे पेड़ की टेमियों से लटकता हुआ सुंदर गोसला बनाकर अंडे देती है ये अपने गोसले बस्ती के रूप में बनाती है परजन काल में एक पेड़ पर यासपास के कहीं प्रेड़ों पर एक साथ गोसले बनाती है इस जिंगल से दाना चुगने मेरे पार्क में आती है मेरे पार्क गेट के भीचों बीच हमें तेरते हुए बतन में इनके दाने की बेवस्था की है क्योंकि और पक्सी इनको अपने साथ पार्थ में दाना नहीं चुकने देते बया चेरिया बहुत जादा सेधी होती है इनको हर छोड़ी बड़ी चेरिया डराती रहती है जिस करण बेचारी इदर से उधर बलठकती रहती है बयार दाने में बाजा सबसे अड़ा पसंद करती है यहां पर बस गिलेरी थोड़ा परिशान करती है वो जम पार कर यहां पहुँच जाती है उसको भगाने की बेश्टा मैंने तकनिकी रूप से करी हुई है बच्चे तो इनके सबसे बढ़े दिवाने हैं वो खेल-खेल के रूप में आवाजे देते रहते हैं लेकिन यह वहां से बिल्कुल नहीं भागती है यह आदा ही इनकी खुपसूरती में चार चांड लगा दिती है आने जाने वाले भी इनको अब तमासे के रूप में देखते हैं इनका जब यहां से जाने का समय आएगा तो सभी के चेहरे पर कुछ दिन तक मायसी चाहिए रहती है क्योंकि यह अब पूरे आग महीने बाद यहां से वापस आएगी क्योंकि यह बहुत ही महनत का चिडिया है जिसके गोसले की नकासी और खुबसूरती की वज़े से मनुष्य दिवाना रहता है नर बया बहुत सुंदर होती है जबकि मादा उतनी आकरसक नहीं होती ये पक्सियों में प्यार और समर्पन की अदुद मिसाल है कुटुब में रहने वाली ये चडिया है ये ही इसके सबसे बड़ी ताकत है इसलिए दुस्वनों से बची रहती है दोगो को गोसला निश्चित अवदी में बनाना पड़ता है क्योंकि इनका एक समयकाल होता है ये चडिया मही माँ में हमारे केंपस के जंगलों में अपनी नई पीड़ी बसाने के लिए हर वरसी आती है जो कि अगस्त माँ तक अपनी नई पीड़ी को त्यार कर यहां से मरेकेड कर जाती है ये पूरे आठ माँ अस्ता ही रुप से अंगिनप जंगलों में गुमती रहती है हमारे जंगल में ये चडिया आठ मेनी नहीं दिखाई देती इनके गोसनों पर दुस्मनों की बहुत मज़त हैती है जिसमें कोवा नेवला आदी इनके गोस्लों को काफी नुक्सान पुचाते हैं ये उनको भगाने के लिए अपनी चेक्टी आवाजों का इस्तिमाल करते हैं सम्मू में रहने के वज़े से इनकी आवाजों बहुत जादा स्वर करती है इसकारण दुस्में के कान फटने लगते हैं जल्दी निकलने में ये भलाई समझते हैं फिर भी दुस्में गोरा कुछ गोस्लों को नुक्सान होई जाता है एक नर मादा को अकसित करने के लिए कभी कभी दो गोस्ले जोड़ी बना रहता है जिसके बनावाट अलग-अलग होती है कोई मादा लंबा गोस्ले पसंद करती है कोई छोटा लटू के आकार का मादा जिसके गोस्ले को पसंद कर लेती है उससी नर के साथ अपने संबने बनाती है मादा के अंडे देने के बार नर दिन रात बाहरी गोसले की परेदारी करता है साथ-साथ गोसले की मनमत भी करता रहता है नर गोसले बनाते समय दूसरे से बात करते हैं कोई आलची नर अपना गोसला जल्दी बनाने के चकर में दूसरे नट की गोशले से घास की बाली निकाल लेता है जिस करण इंके लड़ाईयां दिकतर होती रहती है लेकिन इन सब को गोशला बनाने की बहुत जल्दी रहती है जिससे माधा जल्दी से जल्दी उनकी गोशले के चेन कर ले वित्रो वीडियो कंत में जिंगल कोशलन करने वाले उनकी लाजवाद चेक्ती आवाजों को सुनने का जरू आनन ले धन्यवाद